अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my channel MBBS and BDS lectures. दोस्तों, आज hernia का तीसरी वीडियो है जिसमें हम hernia की क्लिनिकल फीचर और surgerical anatomy पढ़ेंगे। पहले लेक्चर में हमने डेफिनेशन और काजेस पढ़ी और दूसरे लेक्चर में हमने hernia की पढ़ी टाइप्स एंड क्लासिफिकेशन। आज है clinical feature and surgerical anatomy. Last video जो रहती है उसमें हम पढ़ेंगे hernia की कॉम्प्लिकेशन और मैनेजमेंट। तो आज जो है सबसे पहले हमारे साथ है क्लिनिकल फीचर, फिर surgerical anatomy. सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं क्लिनिकल फीचर। क्लिनिकल फीचर जो है वो आमतौर पर hernia की चार है। सबसे पहले क्या होगा? बल्जिंग। जब पेशेंट खड़ा होगा तो बल्जिंग होगा hernia, hernia के साइड पर। जब पेशेंट सुपाइन पोजीशन में जाएगा तो वो नॉर्मल होगा। तो इसलिए जब हम hernia की एग्जामिनेशन करते हैं तो कभी भी सुपाइन पोजीशन पे नहीं करना, पेशेंट की हमेशा स्टैंडिंग पोजीशन पर एग्जामिनेशन करना। दूसरा जो क्लिनिकल फीचर है वो ये है कि जब इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बढ़ेगा, जैसे कफिंग पर पेशेंट का, तो hernia का साइज क्या होगा? बढ़ेगा। जो hernia का जो बल्ज है उसका साइज क्या होगा? बढ़ेगा। तीसरा जो क्लिनिकल फीचर है वो है जो स्ट्रेंगुलेटेड hernia है, वो hernia जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा, स्ट्रेंगुलेटेड hernia इरिवर्सिबल hernia है जिसमें ब्लड सप्लाई और इंटेस्टाइनल फ्लो दोनों ब्लॉक है। तो स्ट्रेंगुलेटेड hernia में क्या होगा? पेन होगा। पेन क्यों होगा? जब ब्लड सप्लाई ब्लॉक हो जाएगा तो वहां ऑक्सीजन नहीं आएगा तो इस्कीमिया होगा, और इस्कीमिया में हमें पता है इस्कीमिया में क्या होता है? पेन होता है। तो स्ट्रेंगुलेटेड hernia में पेन होगा, वोमिटिंग होगा, स्वेलिंग होगा और फीवर होगा। उसके बाद चौथा जो क्लिनिकल फीचर है वो ये है कि जो हियाटस hernia है उसमें क्या होगा? उसमें हार्ट बर्न होगा, फूड रिगर्जिटेशन होगा। क्यों? हियाटल hernia में हमने पढ़ा था, हियाटल hernia में हमने पढ़ा था कि क्या होता है, हमारा लोअर एसोफेजियल स्फिंक्टर और पार्ट ऑफ स्टमक जो है वो हियाटस से ऊपर मूव करता है, जिसकी वजह से हार्ट बर्न भी होगा और फूड रिगर्जिटेशन भी होगा। तो क्लिनिकल फीचर हो गए। अब हमारे साथ है hernia की surgerical anatomy. अब surgerical anatomy क्यों जरूरी है? क्योंकि जब हम आ, सर, आ, इसके बाद जब हम hernia की मैनेजमेंट पढ़ेंगे तो उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्जरी के लिए surgerical anatomy जरूरी है। तो surgerical anatomy में हम आज क्या पढ़ेंगे? चार जो टॉप जो टॉपिक है उसके हम surgerical anatomy पढ़ेंगे। सबसे पहले लेयर ऑफ एब्डोमेन हम पढ़ेंगे, फिर हम इंग्वाइनल कैनाल की एनाटॉमी पढ़ेंगे, फिर हम हैसलबैक ट्रायंगल की एनाटॉमी पढ़ेंगे, फिर हम फीमोरल कैनाल की एनाटॉमी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले एनाटॉमी में हम स्टार्ट करते हैं लेयर ऑफ एब्डोमेन। यहाँ पे हम आते हैं, लेयर ऑफ एब्डोमेन के हमारे साथ पिक्चर है। जो लेयर ऑफ एब्डोमेन वाल है उसमें सबसे पहले स्किन है, फिर सुपरफिशियल फेशिया है, फिर इंटरमीडिएट फेशिया है, फिर डीप फेशिया है, फिर उसके बाद इंटरनल ओब्लिक मसल है, फिर डीप फेशिया है, फिर इंटरनल ओब्लिक मसल है, फिर डीप फेशिया है, फिर उसके बाद ट्रांसवर्स एब्डोमिनस मसल है, फिर उसके नीचे ब्लैक से जो मैंने शो किए, फिर एक्स्ट्रा पेरिटोनियल पेट है, फिर जो रेड से शो किए फिर पेराइटल पेरिटोनियम है। अब इसमें रेड से जो मैंने शो किए वो एक स्किन है और मसल है और पेरिटोनियम है। ब्लू से जो मैंने शो किए वो फेशिया है। यहाँ पे देखे ब्लू से शो किया है सुपरफिशियल फेशिया, यहाँ पे इंटरमीडिएट फेशिया, फिर डीप फेशिया। अब डीप फेशिया के और ब्लैक से जो मैंने शो किए वो क्या है, एक्स्ट्रा पेरिटोनियल पेट है। अब आसान तरीका क्या है, जैसे कि ब्राउन पेट है तो इस तरह याद करें। अब स्किन, सबसे पहले स्किन क्लियर हुई, फिर सुपरफिशियल फेशिया हुआ, फिर इंटरमीडिएट फेशिया हुआ, फिर डीप हुआ। अब यानी सबसे पहले स्किन क्लियर, फिर तीन लेयर फेशिया के होंगे, सुपरफिशियल, इंटरमीडिएट और डीप। उसके बाद याद रखना हर मसल के लेयर के नीचे, हर मसल के लेयर के नीचे क्या है, फेशिया है। जो एक्स्ट्रा, अब जो ओब्लिक मसल है, अब जो ओब्लिक मसल है उसकी चाहे एक्सटर्नल ओब्लिक हो या इंटरनल ओब्लिक हो, उसके नीचे जो फेशिया का लेयर होगा वो हमेशा क्या होगा, डीप फेशिया का होगा। देखो यहाँ डीप फेशिया, यहाँ डीप फेशिया। लेकिन जो ट्रांसवर्स एब्डोमिनल मसल है उसके नीचे जो फेशिया का लेयर होगा उसे कहते हैं इंडो एब्डोमिनल फेशिया या उसे कहते हैं ट्रांसवर्सेलस फेशिया। तो डीप फेशिया तीन जगह पे आ गया, एक एक्सटर्नल ओब्लिक मसल के ऊपर आ गया, फिर एक्सटर्नल ओब्लिक मसल के नीचे आ गया, फिर इंटरनल ओब्लिक मसल के नीचे आ गया। अब फिर उसके बाद हमारे साथ एक्स्ट्रा पेरिटोनियल पेट आ गया, फिर पेराइटल पेरिटोनियल आ गया। तो सबसे नीचे पेराइटल पेरिटोनियम, फिर उसके ऊपर एक्स्ट्रा पेरिटोनियल पेट अगर नीचे से ऊपर की तरफ जाए, फिर इस तरह एंडो एब्डोमिनल फेशिया या ट्रांसवर्सलस फेशिया, फिर जो है ट्रांस ट्रांसवर्स एब्डोमिनस एब्डोमिनल मसल, फिर इसके ऊपर जो है डीप फेशिया, फिर इंटरनल ओब्लिक, फिर डीप फेशिया, फिर एक्सटर्नल ओब्लिक, फिर डीप फेशिया, फिर इंटरमीडिएट फेशिया, फिर सुपरफिशियल फेशिया, फिर स्किन। अगर ऊपर की तरफ से आएंगे तो स्किन होगा, सुपरफिशियल फेशिया होगा, इंटरमीडिएट फेशिया होगा, डीप फेशिया होगा, एक्सटर्नल ओब्लिक मसल होगा, फिर डीप फेशिया, फिर इंटरनल ओब्लिक मसल, फिर डीप फेशिया, फिर जो है ट्रांसवर्स एब्डोमिनल मसल, फिर इंडो एब्डोमिनल फेशिया या उसे कहते हैं ट्रांसवर्सैलिस फेशिया, फिर उसके बाद पेराइटल पेरिटोनियम। अब ये पिक्चर जो मैंने यहाँ बनाई है यही मैं अपने लैपटॉप पे आप लोगों को दिखाऊंगा। यहां देखें लेयर ऑफ एब्डोमिनल वॉल, यहां देखें सबसे पहले स्किन है, इस तरह हम जाएंगे। सबसे पहले स्किन है, फिर क्या है, ये हुआ स्किन, फिर जो येलो में शो किया ये हुआ सुपरफिशियल फेशिया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, ये वाला डीप फेशिया, फिर क्या हुआ मसल एक्सटर्नल ओब्लिक, फिर उसके नीचे फिर डीप फेशिया। अब देखो डीप फेशिया तीन जगह पे है, एक एक्सटर्नल ओब्लिक के ऊपर, फिर एक्सटर्नल ओब्लिक के नीचे, फिर डीप जो इंटरनल ओब्लिक है उसके भी नीचे। तो डीप फेशिया जो मैंने पिक्चर के में शुरू में बताई तीन जगह पे है, देखें। फिर इंटरनल ओब्लिक, फिर उसके नीचे हमारे साथ ट्रांसवर्स एब्डोमेन, ये इंटरनल ओब्लिक मसल हुआ, फिर उसके नीचे डीप फेशिया, फिर उसके नीचे ट्रांसवर्स एब्डोमिनल मसल, फिर उसके नीचे जो है ट्रांसवर्सैलिस फेशिया या इंडो एब्डोमिनल फेशिया, फिर उसके नीचे एक्स्ट्रा पेरिटोनियल फैट या उसके थे इंडो एब्डोमिनल फैट, फिर नीचे क्या है पेराइटल पेरिटोनियम। तो यही जो यहां हमने स्ट्रक्चर में पढ़ा वहां हमने देखा। अब ये तो हमारे साथ लेयर ऑफ एब्डोमेन हुए। शुरू में हमने पढ़ा लेयर ऑफ एब्डोमेन क्यों जरूरी है, क्योंकि जब हम हर्नियोटोमी, हर्नियोरेपी जो सर्जिकल मैनेजमेंट ऑफ hernia के पढ़ेंगे तो उसमें ये लेयर जरूरी है। अब लेयर ऑफ एब्डोमेन पढ़ने के बाद दूसरा हमारे साथ है inguinal canal anatomy. Inguinal canal anatomy यहां हम देखते हैं, ये हमारे साथ है इंग्वाइनल कैनाल। अब हमने इंग्वाइनल hernia में पढ़ा था कि इसको हम दो में डिवाइड करते हैं, direct inguinal hernia, indirect inguinal hernia. जो इनडायरेक्ट इंग्वाइनल hernia है वो इंग्वाइनल कैनाल से होता है, जो डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia है वो है हाइसलबेक ट्रायंगल से, ये जो मैंने रेड में ट्रायंगल शो किया हाइसलबेक ट्रायंगल। अब जो है जो इंग्वाइनल कैनाल है उसकी हम क्या पढ़ेंगे, एक तो बाउंड्रीज ऑफ इंग्वाइनल कैनाल पढ़ेंगे और दूसरा हम कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल कैनाल पढ़ेंगे। तो सबसे पहले boundaries of inguinal canal. Inguinal canal के कितने बाउंड्रीज है, सिक्स बाउंड्रीज हैं। ये हमने इंग्वाइनल कैनाल शो किया। अब देखो यहां अगर हम इसके बाउंड्रीज देखें, ये इंग्वाइनल कैनाल है, इसकी जो इसकी जो लेटरल बाउंड्रीज हैं, लेटरल यानी आवे, ये मिड लाइन है, ये मिड लाइन है, जो मिड लाइन से दूर होगा वो लेटरल होगा, जो मिड लाइन की तरफ होगा वो क्या होगा, जो सिम्फिसिस की तरफ होगा मिड लाइन की तरफ वो हुआ मीजियल, ठीक है।
तो ये हुआ लेटरल, ये हुआ मीजियल। अब जो लेटरल बाउंड्री है वो बनाती है डीप इंग्वाइनल रिंग। जो इसका मीजियल बाउंड्री है वो बनाती है सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग। ये जो इंग्वाइनल रिंग है, ये इंग्वाइनल रिंग है, ठीक है। अब इसका जो फ्लोर होगा नीचे, ये वाला, ये फ्लोर कौन बनाता है? इंग्वाइनल लिगामेंट। इसका जो ऊपर रूफ है वो कौन बनाता है? कॉन्जॉइंट टेंडन। उसके बाद इसका जो जो हमें वाइट से खाली दिखाई देता है, क्योंकि ये तो टू डी में शो नहीं होगा तो थ्री डी में हमने शो करना है। इसका जो एंटीरियर होगा जो हमारी तरफ है वो एब्डोमिनल वाल की मसल, इसका जो पोस्टीरियर होगा जो पीछे की तरफ है वो है एंडो एब्डोमिनल फेशिया या ट्रांसवर्सेलस फेशिया। अब हम देखते हैं इसकी जो लेटरल बॉर्डर है, ये जो लेटरल बॉर्डर है ये ये कौन बनाता है? डीप इंग्वाइनल रिंग। ये देखो ये वाला डीप इंग्वाइनल रिंग। इसका जो मीजियल बॉर्डर है ये ये कौन बनाता है? सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग। इसका जो फ्लोर है ये वाला, ये कौन बनाता है? इंग्वाइनल लिगामेंट। इसका जो रूफ है ये वाला रूफ, ये कौन बनाता है? कॉन्जॉइंट टेंडन। अब कॉन्जॉइंट टेंडन क्या है? कॉन्जॉइंट टेंडन जो है इंटरनल ओब्लिक मसल फाइबर और ट्रांसवर्स एब्डोमिनस मसल के फाइबर मिलकर जो लिगामेंट बनाते हैं उसे कहते हैं कॉन्जॉइंट टेंडन। अब इसका जो इंटीरियर बॉर्डर है ये वाला हमारी तरफ, ये जो इंटीरियर बॉर्डर है ये कौन बनाता है? एब्डोमिनल वॉल के मसल बनाते हैं। इसका जो पोस्टीरियर बॉर्डर है, पोस्टीरियर बॉर्डर जो पीछे की तरफ होगा वो एंडो एब्डोमिनल फेशिया बनाता है। तो ये हमारे साथ बाउंड्रीज ऑफ इंग्वाइनल कैनाल हो गए। अब नेक्स्ट जो है बाउंड्रीज ऑफ इंग्वाइनल कैनाल के बाद जो है हम नेक्स्ट इसमें क्या पढ़ेंगे? नेक्स्ट जो इसमें हम पढ़ेंगे बाउंड्रीज ऑफ इंग्वाइनल कैनाल के बाद हम पढ़ेंगे कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल कैनाल, कि ये जो इंग्वाइनल कैनाल है इसके अंदर क्या कंटेंट मौजूद है। Content of inguinal canal male और फीमेल में तकरीबन सेम है, सिर्फ एक चीज का डिफरेंस है। मेल के अंदर spermatic cord, nerve, blood vessel, lymphatics. Female के अंदर भी सेम उसी तरह नर्व होगा, ब्लड और लिम्फेटिक तो सेम होगा, एक चीज फर्क है, मेल में स्पर्मेटिक कॉर्ड, फीमेल के अंदर राउंड लिगामेंट ऑफ यूट्रस होगा, बाकी चीजें क्या होंगे? सेम होंगे। मेल में स्पर्मेटिक कॉर्ड डिफरेंट है और फीमेल के अंदर round ligament of uterus different है, बाकी नर्व, ब्लड वेसल, लिम्फेटिक क्या होगा? सेम होगा। अब नर्व है, कौन सा नर्व है? इलियो इंग्वाइनल नर्व, दूसरा genito genital branch of Genital branch of genitofemoral nerve, यानी जेनिटोफेमोरल का कौन सा ब्रांच? जेनिटल ब्रांच, जो जेनिटलिया को क्या करता है? इनर्वेट करता है। तो ये हमने कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल कैनाल भी पढ़ लिया। अब दूसरा हमारे साथ, अब हम जो है इसकी लैपटॉप पे हम पिक्चर देखते हैं। ये देखिए हमारे साथ इंग्वाइनल, ये इंग्वाइनल कैनाल है, ये इसका opening to the inguinal canal, ये डीप इंग्वाइनल रिंग हुआ, ये उसका सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग हुआ, और ये जो है इंग्वाइनल कैनाल है। और यहाँ हम देखते हैं इंग्वाइनल कैनाल से एक इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी जो है वो ऊपर की तरफ गई है। तो ये हमारे साथ इंग्वाइनल कैनाल हुआ। अब जो है नेक्स्ट अगर हम नेक्स्ट हमारे साथ कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल कैनाल, अब जो है हम पढ़ेंगे कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल कैनाल के कंटेंट हम जो हमने पढ़े हैं वही हम यहाँ से जो है लैपटॉप से पिक्चर में देखते हैं। यहाँ देखे, यहाँ क्योंकि मेल का है तो ये स्पर्मेटिक कॉर्ड दिखाया गया है, और यहाँ जो है इलियो इंग्वाइनल नर्व दिखाया गया है। यहाँ जो रेड में है वो ब्लड वेसल है, और जो ब्लू में है वो क्या है, वो वेन्स है, और जो वाइट में है वो क्या है, वो लिम्फेटिक्स है। तो ये हमने कंटेंट ऑफ इंग्वाइनल जो कैनाल है उसकी लैपटॉप से पिक्चर भी देखी। अब यहाँ हम वापस आते हैं। यहाँ अब नेक्स्ट हमारे साथ है, ये तो हमने पढ़ा कि boundaries of inguinal canal, content of inguinal canal, क्योंकि यहाँ से इनडायरेक्ट इंग्वाइनल hernia होता है। अब जो डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia है वो होता है हाइसलबेक ट्रायंगल से, और क्यों होता है? External oblique muscle weakness direct inguinal hernia, क्योंकि जो एक्सटर्नल ओब्लिक मसल वीकनेस की वजह से जो हाइसलबेक ट्रायंगल है वो एरिया वीक हो जाता है। वो तो इनिशियल शुरू से ही वो एरिया वीक एरिया है। जो हाइसलबेक ट्रायंगल है उसका जो दरमियान वाला रीजन है वो वीक एरिया है, वहां से जो विजरा है वो बाहर की तरफ आते हैं। लेकिन अगर एक्सटर्नल ओब्लिक मसल उसको रोक रहा है, लेकिन जब एक्सटर्नल ओब्लिक मसल वीक हो जाएगा तो वहां से क्या होगा, डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia होगा। अब हम पढ़ते हैं बाउंड्रीज ऑफ हाइसलबेक ट्रायंगल। अब हाइसलबेक ट्रायंगल की जो बाउंड्रीज हैं वो क्या है? सबसे पहले जो इसकी मीजियल बाउंड्री है, हाइसलबेक ट्रायंगल की जो मीजियल बाउंड्री है वो कौन बनाता है?
जो मीजियल बाउंड्री है या मीजियल वाल है वो कौन बनाता है? वो lateral border, lateral border of rectus abdominis muscle बनाता है। ये देखिए, ये जो ब्लैक से मैंने शो किया है ये रेक्टस एब्डोमिनस मसल है। इसकी जो लेटरल बॉर्डर है वो जो है हाइसलबैक ट्रायंगल का क्या बना, क्या बनाता है? मीजियल या मीडियल बाउंड्री बनाता है। इस ट्रायंगल का जो लेटरल बाउंड्री है ये, ये कौन बनाता है? ये इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी बनाती है। जो मैंने शुरू वाले पिक्चर में आप लोगों को दिखाया कि इंग्वाइनल कैनाल का, का पिक्चर जो दिखाया कि इंग्वाइनल कैनाल से जो है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी जो है वो ऊपर की तरफ जा रही है। तो अब ट्रायंगल का मीडियल बॉर्डर हुआ, लेटरल बॉर्डर हुआ, बेस ट्रायंगल का कौन बनाता है? वो है इंग्वाइनल लिगामेंट। यहां हम देखते हैं लेटरल, लेटरल बॉर्डर कौन बनाता है? इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। जो मीजियल या मीडियल बॉर्डर कौन बनाता है? Lateral border of rectus abdominis muscle. इसका जो, इसका ट्रायंगल का जो बेस है वो कौन बनाता है? इंग्वाइनल लिगामेंट बनाता है। तो ये है बाउंड्रीज ऑफ हाइसलबैक ट्रायंगल। यहां से क्या होंगे? यहां से डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia क्या करेगा? यहां, यहां से डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia होगा। अब यही जो है हम अभी इसका भी पिक्चर हम लैपटॉप में देखेंगे कि जो हमारे साथ हाइसलबैक ट्रायंगल है वो किस तरह है। यहां हम देखते हैं हाइसलबैक ट्रायंगल को लैपटॉप। ये देखें, ये जो है ये ऊपर से नीचे की तरफ, ये क्या है? रेक्टस एब्डोमिनस मसल, ये वाला। और ये जो शो की है ग्रीन में ये वाली, ये है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। और ये जो नीचे बेस है कौन बनाता है? जो व्हाइट दिखाया गया ये वाला, जो व्हाइट से दिखाया है ये क्या है? ये व्हाइट वाला इंग्वाइनल लिगामेंट। तो ये हमारे साथ क्या है? हाइसलबैक ट्रायंगल है। ये, ये क्या है? देखो हाइसलबैक ट्रायंगल। तो ये एक्चुअली क्या है? वीक एरिया है जहां से एब्डोमिनल विसरा बाहर की तरफ निकल करके डायरेक्ट इंग्वाइनल hernia काज करते हैं। अब हम आते हैं वापस, ये तो हमने पढ़ लिया। अब नेक्स्ट हमारे साथ है लेयर ऑफ एब्डोमेन हुए, इंग्वाइनल कैनाल एनाटॉमी हुआ, हाइसलबैक ट्रायंगल के एनाटॉमी हुआ। अब हमारे साथ है फिमोरल कैनाल। अब देखो फिमोरल hernia क्या है? फिमोरल रीजन में जो hernia है उसे हम कहते हैं फिमोरल hernia. और फिमोरल रीजन में यहाँ जो ट्रायंगल मौजूद है जिसके अंदर फिमोरल कैनाल मौजूद है उसे कहते हैं फिमोरल ट्रायंगल। अब देखें ये हमारे साथ हुआ फिमोरल ट्रायंगल, ये है फिमोरल ट्रायंगल। इस फिमोरल ट्रायंगल के अंदर मौजूद है फिमोरल कैनाल। ये जो फिमोरल कैनाल है इसके अगर हम बाउंड्रीज देखें, इसकी बाउंड्रीज ये हैं कि इस फिमोरल कैनाल जो मैंने ब्लैक से शो किया है, इसकी जो, जो लेटरल बाउंड्री है वो फेमोरल वेन बनाती है, जो मैंने ब्लू में शो किया है। इसकी जो एंटीरियर बाउंड्री है नीचे की तरफ वो इंग्वाइनल लिगामेंट बनाती है, इंटीरियर बाउंड्री। इसकी जो पोस्टीरियर बाउंड्री है वो बनाती है कूपर लिगामेंट, और इसकी जो मीडियल बाउंड्री है ये वाली, ये बनाती है लेक्यूनर लिगामेंट। अब ये क्या है, देखो जो इसकी जो लेटरल बाउंड्री हुआ वो तो फिमोरल वेन, ये तो आसान है। अब इंटीरियर बाउंड्री इंग्वाइनल लिगामेंट, ये तो भी आसान है। अब मीडियल बाउंड्री बनाती है लेक्यूनर लिगामेंट और पोस्टीरियर बाउंड्री बनाती है कूपर लिगामेंट। ये लेक्यूनर लिगामेंट और कूपर लिगामेंट ये क्या है? यही इंग्वाइनल लिगामेंट जो इंटीरियर बाउंड्री बनाती है, ये जब मीडियली जाएगी तो यही इंग्वाइनल लिगामेंट क्या कहलाएगी? यही इंग्वाइनल लिगामेंट जब मीडियली जाएगी तो ये लिक्विनर लिगामेंट कहलाएगी। जब थोड़ा बेंड होकर, जब कंप्लीट बेंड होकर पोस्टीरियर बॉर्डर पे जाएगी फिर ये क्या कहलाएगी? फिर ये कहलाएगी, जब पोस्टीरियर बॉर्डर पे जाएगी फिर ये कूपर लिगामेंट कहलाएगी। अब यहां देखो एंटीरियर बॉर्डर कौन बनाता है? इंग्वाइनल लिगामेंट। पोस्टीरियर बॉर्डर कौन बनाता है? Cooper ligament. लेटरल बॉर्डर कौन बनाता है? फिमोरल वेन। और मीडियल बॉर्डर कौन बनाता है? लेक्यूनर लिगामेंट। तो ये हमने बाउंड्रीज ऑफ फिमोरल कैनाल भी पढ़ लिया। अब हम फिमोरल ट्रायंगल जो है ये भी हम लैपटॉप से देख, देखते हैं कि एक्चुअली ये हमें किस तरह दिखाई देता है फिमोरल कैनाल और फिमोरल ट्रायंगल। यहाँ पे हम आते हैं लैपटॉप पे, यहां देखें ये जो ट्रायंगल शो की है ये क्या है? ये है फिमोरल ट्रायंगल। ये देखिए फिमोरल ट्रायंगल ये वाला। इसके अंदर हम यहां देखते हैं ये है फिमोरल कैनाल यहां मौजूद है। इसके साथ जो ब्लू में मौजूद है वो फिमोरल वेन है, फिर रेड में फिमोरल आर्टरी है, फिर इस तरह व्हाइट में वहां लिम्फेटिक्स है। तो ये हमारे साथ फिमोरल कैनाल की, फिमोरल ट्रायंगल की, फिमोरल कैनाल की एनाटमी भी हुई। यहां से जो होगा वो है फिमोरल hernia. तो आज हमने hernia की क्लिनिकल फीचर, surgerical anatomy पढ़ी। नेक्स्ट में हम इसकी कॉम्प्लिकेशन और मैनेजमेंट पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि सबका फ़ायदा हो। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलेंगे नए वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।